हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Purnea university के द्वारा जो on spot admission का डेट निकाला गया है part 1 स्टूडेंट्स वालों के लिए, आप उनमें किन किन स्ट्रीम में एडमिशन ले सकते हैं, बीए, बीएससी, बीकॉम सारे स्ट्रीम्स के बताऊंगा और जिनका सेशन 2020 से 21 रहने वाला है। तो जानें आपका कब होगा एडमिशन और यदि होता है तो जल्दी से करवा लें। मेरा नाम है KARMVEER KAUSHIK और आप देख रहे हैं self iq zone. तो सबसे पहले हम बात करेंगे Purnea university के द्वारा जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है on spot admission के लिए, उस नोटिफिकेशन को हम डिटेल्स पहले देखते हैं, उसके बाद आप सारी चीज़ें जो हैं समझ जाएंगे। तो ये है वो नोटिफिकेशन जो कि देख सकते हैं 15, 1 और 21 को रिलीज़ किया गया है। तो इसे मैं बारीकी से पढ़ के आपको बताता हूँ। In the light of decision of admission committee in the meeting held on 6/1, और आप यहाँ देख सकते हैं कि 6 और 12 को यहाँ पे एक एडमिशन कमेटी हुआ था, मीटिंग हुई थी, जिसमें बात किया गया था the vacant seats of those subjects of under graduate degree part 1, मतलब उन खाली सीट्स पर जो है मैं एडमिशन मतलब बात की गई थी जो कि डिग्री part 1 के लिए खाली है सेशन 2020 से 21 वालों के लिए। In which the students have taken admission are transferred to other subjects of the same faculty in which there is greater demand for admission by students. तो कहा जा रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को जैसे साइंस स्ट्रीम में हैं लेकिन उनको मैथ का ऑनर्स पेपर नहीं दिया जा रहा है, उसे किसी और सब्जेक्ट को लेने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन फैकल्टी वही है, साइंस के हैं तो साइंस में ही मिलेगा, लेकिन आप जिस सब्जेक्ट को चाह रहे हैं, यदि आप मैथ चाह रहे हैं तो आपको मैथ नहीं मिलेगा, अदर कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो ऐसे मिल सकता है। आर्ट्स के हैं तो आर्ट्स के जो आप ऑनर्स पेपर रखना चाहते हैं आपको वो तो नहीं मिलेगा, लेकिन कोई अदर मिल सकता है। तो इसी पे बात की जा रही थी कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स थे, ये भी चाह रहे थे, तो उनके लिए अब बात की जा रही है कि एडमिशन होगा। और आगे बात करते हैं, the admission of all subjects of art science and commerce. और ये तीनों सब्जेक्ट्स में on spot admission admission की जो है बात की जा रही है। Will be conducted from fifteen one twenty twenty one to twenty one one twenty twenty, मतलब इट मीन्स यहाँ पे कहा जा रहा है पंद्रह से इक्कीस तक जो है आपका on spot admission चलने वाला है। तो मैं समझता हूँ कि आप जल्दी से जाकर करवा लेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स थे जो चाह रहे थे कि Purnea university में एडमिशन हो। तो आपके लिए डेट यहाँ पे मेंशन कर रखा है, इक्कीस तक आपको लास्ट डेट है on spot admission का। हो सकता है कि इसके बाद भी डेट बढ़ाए, लेकिन अभी इस तरह की कोई नोटिफिकेशन नहीं आई, और यदि आएगी तो हम उस पर बात करेंगे। तो यही था, आप देख सकते हैं पंद्रह एक और इक्कीस को ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। तो आप जाइए एडमिशन करवाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then stay tuned and stay safe. और हाँ, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर ज़रूर करें।